प्रोस्टाग्लेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडे और प्रेफर्ड प्रोस्टाग्लेंद स्टिम्लेट करते हैं यूट्राइन कंट्रेक्शन को जिसके जैसे मिस्करिज का रिस्क हो सकता है और यह प्रेगनेंसी में से लिए कांटर इंडिकेटिड है साइड इफेक्ट इन का डायरिया है कि चूhtह नंबर पे एंटासिट आते हैं इस ने चार ड्रच आती वित वीक्स सब्सक्रशिया और मॉत्त कमचा सब्रक्राइब करिए चाल कृति सकता है इसलिए यह commonly use नहीं होता है इनका यूज आफ्टर दे मील होता है यह symptomatic लीफ के लिए यूज होते हैं यानिके पेप्टिक अलसर डिजीज के सिम्टम्स हार्ट बर्ण के सिम्टम्स गर्ड के सिम्टम्स को कंट्रोल करने के लिए साइड एफक्ट में मैंगनीशम हार्ड डॉक्साइड डारिय करवा सकता है अलमीनियम हार्ड डॉक्साइड कोंस्टिपेशन करवा सकता है और अगर किसी की रिनियल प्रोब्लम है तो यह ड्रग अकॉमूलेट हो सकती है सो हमने डोज एजस्टमेंट की ज़रत पाड़ सकती है मुकोजल प्रोटक्टिव एजन में दो आती है सुक्रल फेट और बिसमुत सबसलिसालेट सुक्रल फेट अलुमिनियम हाड्रोकसाइड के साथ सुक्रोस का कम्मिनेशन होता है यह जल यह बेरियर बना देते हैं एपिथीलियल सेल्स के उपर और यह अल्सर्स को हिल होने में मदद देते हैं ड्यूडनल अल्सर्स और स्ट्रेस अल्सर्स इसकी मल्टिपल डोजिस रिक्वाइर होती है और ड्रग ड्रग इंट्रेक्शन भी बहुत ज़्यादा है तो फ्रिक्वेंटली यूज नहीं होती है सुक्रल फेट किसी भी कम्मिनेशन के साथ नहीं यूज हो सकती है मिसाल के तरपे पीपी आई एस्टु अंटागनिस्ट या इनके लिए एस्ट मीडियम चाहिए होता है ताकि यह वर्क कर सके बिस्मुद सबसालिसालेट पैपसीन की अक्टिविटी को इनहीबिट करती है म्यूकर सेक्रेशन बढ़ा देती है अलसर को प्रोट्रेक्ट करती है और यह कॉड्रिपल थेरापी में भी एक कंपोनेंट है